हेलो दोस्तों, देखिए कल हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी और आपको यहाँ पर बताया था कि किस तरीके से अगर लेवल्स टूटे तो उस टाइम यहाँ पर मार्केट में एक गिरावट आ सकती है, और वो लेवल आज टूटता हुआ नजर आया। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि लगभग 5% स्मॉल कैप, 4% मिड कैप और उससे भी 1-1.5% के आसपास निफ्टी 50 भी यहाँ पर आखिरकार दम तोड़ ही दिया और नीचे आई गया। ठीक है, तो अब एग्जैक्टली होगा क्या, ठीक है, और क्या आपको करना चाहिए, वो सब चीज़ हम यहाँ पर बात करेंगे और देखेंगे। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे सारी चीज़ें, बट उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी कि आप हमारे channel I am small cap investor को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा, चीज़ों को सीखने की कोशिश करिएगा और सीखने के लिए वीडियोस बनाए जाते हैं, जाके देखिए, आपको पता चलेगा क्यों क्या कैसे के जवाब मिलेंगे। और अच्छे से जानना चाहते हैं कि शेयर कब भागते हैं, कब शेयर कब गिरते हैं, रिस्क मैनेजमेंट क्या होती है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो क्या होता है। ओके, अब मार्केट में गिरावट हो रही है तो उस गिरावट से कैसे बचा जा सकता था, एज वेल एज आप अगर गिरावट हो रही है तो क्या you are in a good spot और you are in a bad spot, है ना, वो आपको यहाँ पर डिसाइड करना है। वो सब चीज़ अगर जाननी है तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। 8860540501, 8169261037, दोनों नंबरों में से आप किसी पे भी कॉल, मैसेज, व्हाट्सअप करेंगे। ओके, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई यहाँ पर आपको पैसे देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर जब आप बात करेंगे सिंपली आप कॉल करिए, मैसेज करिए और जानिए basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, वो सब कुछ आपको आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। आपको आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि एग्जैक्टली किस मार्केट में किस तरीके से बिहेव करना चाहिए। और इस कोर्स की कीमत 25,000 रुपये है। एक बार कोर्स को किया, एक साल का एक्सपीरियंस ले लेना, उसके बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है। 3 मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। और साथ में अगर किसी को साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में आप हमसे हमारे साथ मिलके काम भी कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, तो हम यहाँ पर बात करेंगे स्टॉक मार्केट में किस तरीके से यहाँ पर गिरावट होती हुई नजर आ रही है लगातार, ठीक है, और क्या यहाँ पर रुकेगा या नहीं रुकेगा। हम अब आगे के लेवल से रिलेटेड बातें करेंगे, आगे क्या हो सकता है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, आपके पास जो शेयर है उसका क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि निफ्टी जो 50 है लगभग 338 पॉइंट 1.5% के आसपास गिरती हुई नजर आई। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पर निफ्टी स्मॉल कैप की, ठीक है, तो निफ्टी स्मॉल कैप को एक बार देख लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि निफ्टी स्मॉल कैप लगभग 5%, 5.5% के आसपास गिरते हुए नजर आ रहा है। और अभी एक फ्रेश ब्रेकडाउन फिर दोबारा होता हुआ नजर आ रहा है, जो कल लेवल दिए थे उसके बाद और और इसके अलावा हम बात करें निफ्टी मिड कैप की, तो मिड कैप में भी अगर हम देखें तो मिड कैप में भी एक अच्छी खासी गिरावट, ओके, लगभग 4.5% की गिरावट, 2100 पॉइंट की गिरावट, जो कि यहाँ पर आप देखोगे तो ऐसी गिरावट होती नहीं नजर आई, वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। और यहाँ पर बैंक भी एक बार देख लेते हैं। और इंडेक्सेस देखोगे तो इंडेक्सेस का हाल तो बुरा ही है, है ना, 4% 5% अलग अलग मेटल इंडेक्स और अलग अलग इंडेक्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आ रहे हैं। और पीएसयू सेक्टर यहाँ पर आप देखोगे तो पीएसयू सेक्टर की भी वाट लगी पड़ी है। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग 4-4.5% गिरता हुआ नजर आ रहा है। और अब यहाँ पर मुझे लगता है कि एक अच्छी खासी गिरावट के बाद ही यहाँ पर संभलता हुआ नजर आएगा। तो बातें करेंगे इन सब चीज़ों से रिलेटेड, बट इसके अगेंस्ट में सबसे पहले अमेरिकन बाजार को देख लेते हैं। अमेरिकन बाजार लगभग 500 पॉइंट ऊपर है, ठीक है। फ्यूचर की बात चल रही है तो फ्यूचर आप देखोगे 495 पॉइंट यहाँ पर ऊपर अभी की डेट में दिखा रहा है, तो ये नया हाई बना रहा है, ठीक है। और किसी टाइम पे हम नया हाई बना रहे थे तब ये नीचे था, ठीक है, तब ये गिरता हुआ नजर आ रहा था, तब यहाँ पर सपोर्ट नहीं मिलता हुआ नजर आ रहा था। तो ये सब चीज़ देखनी पड़ेगी। प्लस में अगर हम बात करें, हमारा स्मॉल कैप अच्छा खासा चला है, इनका स्मॉल कैप में उस तरीके से यहाँ पर तेजी नहीं है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। कुछ ही सेक्टर है, कुछ ही स्टॉक्स है जो यहाँ पर इस पर्टिकुलर रैली को लीड करते हुए नजर आ रहे हैं और मोस्टली एआई और IT ही उसे लीड करता हुआ नजर आ रहा है। तो अब एग्जैक्टली है क्या और क्या करना चाहिए, देखिए एक्शन कब लेना था, एक्शन लेना था बिल्कुल ऊपर, ठीक है। जब यहाँ पर मार्केट में आप अगर मैं स्मॉल कैप की बात करूंगा, क्यों करूंगा स्मॉल कैप की ज़्यादा बात, क्योंकि स्मॉल कैप में ही पिटाई ज़्यादा हुई है। और दूसरी बात हम बात करें तो हमारे चैनल का नाम स्मॉल कैप है, तो इसलिए मैं इससे रिलेटेड ज़्यादा बातें करूँगा। देखिए यहाँ से जब गिरावट हुई थी, यहाँ से बाउंस बैक हुआ और यहाँ पर दोबारा जब इसने तोड़ दिया ना ये लेवल्स, तो हमें सबसे पहली बात तो यहाँ पर ही कंप्लीटली या तो एग्जिट कर देना था, ठीक है। और अगर हम इन्वेस्टर है तो फिर मैंने बार बार कल भी कहा था और आज भी मैं वही कहूँगा कि ये अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। कोई भी चीज़ ना तो लगातार भागती है और ना ही कोई लगातार गिरती हुई नजर आती है, ठीक है। और यहाँ पर भी देखोगे तो गिरावट हुई है, इससे पहले भी अगर आप देखोगे 2021 में जब गिरावट हुई थी 34% इंडेक्स डाउन हुआ था, कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद जब भागा तो यहाँ लगभग लगभग 80-90% तक इंडेक्स अगर लो लेवल से यहाँ पर देखूँ 8700 से लगभग लगभग 16,700 तक लगभग 8000 पॉइंट्स यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दिया था और शेयर उस तरीके से 4 गुना 5 गुना होते हुए नजर आए थे। अब बात करते हैं यहाँ पर कि स्मॉल कैप में एग्जैक्टली हो क्या रहा है। तो स्मॉल कैप में गिरावट क्यों है, तो आपने सुना ही है कि यहाँ पर SEBI जो चेयरपर्सन है, ठीक है, जो यहाँ पर मेन है SEBI की, उन्होंने क्या बोला है, उन्होंने बोला है कि म्यूचुअल फंड बताए अपना हिस्सेदार किस कहाँ कहाँ पर है, किस तरीके से है, क्या है, क्या करते हुए वो नजर आएंगे। लास्ट टाइम भी मैंने यहाँ पर उससे रिलेटेड बातें करी थी और उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, गिरावट होती हुई लगातार नजर आती हुई दिखाई दी है। तो क्या ये सही बात है? तो यहाँ पर आप देखोगे हम कंपेयर तो करते हैं, ठीक है, बट हम जब कंपेयर करते हैं तो हम भूल जाते हैं कि हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं। यहाँ पर आप देखोगे BlackRock 98 billion dollar, Vanguard 83 billion dollar, Fidelity 37 billion dollar. अगर इनकी सबसे छोटी टॉप 10 भी देखें ना, प्रूडेंशियल 1800 बिलियन डॉलर की यहाँ पर मार्केट कैप रखते हैं। और वहाँ पर हमारे म्यूचुअल फंड की बात करें तो इतने में। तो जब यहाँ पर फ्लोज आ रहे हैं ना, तो यहाँ पर कंट्रोल करने वाला नहीं है। भारत को हम देखना तो चाहते हैं टॉप पर, ठीक है, हम कंपेयर करते हैं अमेरिका से और दूसरी दूसरी कंट्रीज से, बट हमें उस चीज़ को देखना भी पड़ेगा, ठीक है। सेफ्टी एक अलग चीज़ है। जब आप और मैं कोई भी यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा है तो कहीं ना कहीं हम रिसर्च करके या म्यूचुअल फंड या किसी के भी थ्रू जा रहे हैं तो हम सही तरीके से जा रहे हैं और सही तरीके से काम कर रहे हैं। फिर यहाँ पर बीच में कोई भी आता है, इंटरप्ट करता है, तो वो एक अच्छी बात नहीं होती, ठीक है। अगर गाइडेंस देना ठीक है, रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, ओके, यहाँ पर फंसते हुए नजर आते हैं, ओके। और अभी भी अगर हम बात करें तो क्या रिटेल इन्वेस्टर्स ने बेच दिया है माल, वो भी तो एक क्वेश्चन की बात है। और अगर हम बात करें तो शेयर 40-50%, 100% और सॉरी 40, 50, 30%, 20% यहाँ पर लोअर सर्किट लगते हुए नजर आ रहे हैं। तो वेल्थ किसकी जा रही है? वेल्थ उन्हीं की जा रही है, ठीक है। और तो वो चीज़ें यहाँ पर खुद ही यहाँ पर देखनी चाहिए, तो उससे रिलेटेड बातें सही नहीं रहेगी। बट स्टिल हम बात करें तो भारत को अगर हम ग्रो देखना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर उसी तरीके की सोच भी रखनी पड़ेगी कि हम अगर ऊपर जा रहे हैं तो ऊपर किसी वजह से जा रहे हैं, है ना। अगर सब चीज़ अच्छी है इसलिए हम ऊपर जा रहे हैं। अगर हम ऊपर हमारी जीडीपी की बात करें 8%, कहीं किसी देश में इस तरीके की जीडीपी नहीं आ रही, इन्फ्लेशन उस तरीके से नहीं है। जहाँ पर दूसरी कंट्री से हम कंपेयर करें हम आत्मनिर्भर बन रहे हैं, बट हम जब बात कर रहे हैं हम आत्मनिर्भर बन रहे हैं तो हम किस बेसिस पर बन रहे हैं, उसका असर कहाँ पर दिखेगा? उसका असर केवल मार्केट में ही दिखेगा और वो भी स्टॉक मार्केट में दिखेगा। तो वहाँ पर बीच में आके इंटरप्ट करना किसी भी चीज़ को ठीक नहीं है। बट स्टिल जब चीज़ें नीचे आती हैं तो यहाँ पर क्या है, वैल्यूएशन यहाँ पर कम हो जाएंगे। बहुत सारी चीज़ अनाप शनाप वैल्यूएशन पे भी मिल रही थी, उस चीज़ को भी आपको हमेशा देखते रहना है। और जब भी आप चीज़ों को खरीदो तो ऐसी वैल्यूएशन पे खरीदो कि आपको यहाँ पर झटका ना लगे, ठीक है। अभी जब गिर रहा है तो सब कुछ गिरा है। अगर आप देखोगे मार्केट तो मोस्टली सब कुछ गिरता हुआ नजर आया, 2-3 शेयर को छोड़ के। यहाँ पर किसी में 2, किसी में 3, किसी में 5, किसी में 10, किसी में 15% की गिरावट है। आरवीएनएल, रेलटेल और अलग अलग स्टॉक्स को देखोगे 20-20% की गिरावट है। तो एग्जैक्टली क्या है, तो सबसे पहले आप अपने स्टॉक्स को देखिए, स्टॉक्स को जाके देखिए, उनकी पी वगैरह चेक करिए, उनकी अर्निंग चेक करिए कि कंपनी के जो अर्निंग है वो अच्छी है या नहीं है। प्लस में पीई चेक करिए कि कंपनी यहाँ पर आपको सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रही है, अनाप शनाप वैल्यूएशन पे मिल रही है। अनाप शनाप वैल्यूएशन पे अगर आपने खरीदा है तो बेकार चीज़ है। <clears throat> अगर आपका पी रेशो ठीक ठाक है, ओके, और फिर उसके बाद गिरावट हुई है तो याद रखिए वही शेयर सबसे पहले बाउंस बैक करेंगे। जिनकी अर्निंग अच्छी होगी वो सबसे पहले बाउंस बैक करेंगे, क्योंकि ये गिरावट हमेशा रहने नहीं वाली। और जो डिस्ट्रक्शन होना था ना वो मोस्टली यहाँ पर हो चुका है। बट स्टिल चीज़ें अगर हम बात करें तो मुझे अभी भी यहाँ पर हम देखें तो 14% के आसपास की, ठीक है, 15% के आसपास की गिरावट हो सकती है। होगी या नहीं होगी वो एक अलग मैटर है, ठीक है। गिरावट हो सकती है और अगर ये गिरावट होती है तो याद रखिएगा <clears throat> opportunity है, जिस तरीके से गिरा है उसी तरीके से भागता हुआ भी नजर आएगा। बस क्या होगा कि ये आपके पेशेंस को टेस्ट करेगा। और याद रखिए जो बियर मार्केट है वो हमेशा छोटी हो गई है और जो बुल मार्केट है वो लंबी हो गई है। तो इसी तरीके से अगर जब ये गिर रहा है तो ये थोड़ा बहुत गिर के ख़त्म हो जाएगा आपका। मुझे पता है कि जितने भी यहाँ पर 2023 में अच्छे खासे रिटर्न जिसने उन्होंने बनाए हैं उनमें से कुछ के आधे रिटर्न, किसी के 30, किसी के 40% रिटर्न यहाँ पर गायब हो चुके होंगे, ठीक है। बट स्टिल आप देखोगे सही तरीके से चीज़ों को अलग चश्मे से देखना शुरू करोगे तो आपको समझ में आएगा कि जब ये गिरावट होगी और इंडिया की जब स्टोरी बढ़ी है और जब हम बात कर रहे हैं कि हमें 4 ट्रिलियन डॉलर से हमें 8 ट्रिलियन डॉलर और 10 ट्रिलियन डॉलर तक यहाँ पर जाना है, ठीक है। तो स्टोरी भी लंबी है और उसी तरीके से आपको बिहेव भी करना है। बस आपको एक अच्छी कंपनी में रहना है, अच्छी कंपनी में रहोगे, ठीक है, तो उसका फ़ायदा आपको ही होगा। क्यों? क्योंकि जब ये टेम्परेरी बेसिस पे जब ये भागना शुरू करेगी तो याद रखिए उसका फ़ायदा आपके स्टॉक्स ही लेंगे, क्योंकि वो ही जब 8-8 10-10 20-20 30-30% नीचे आए हैं तो वो ही सबसे पहले भागते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। अमेरिकन मार्केट ठीक है। इसके अलावा हम FIIs DIIs का डेटा भी देखें तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि FIIs DIIs का डेटा यहाँ पर क्या कह रहा है। सिंपल FIIs DIIs का डेटा कह रहा है कि यहाँ पर बाइंग हो रही है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए कल भी यहाँ पर बाइंग हुई थी, अभी डेटा यहाँ पर रिलीज हुआ नहीं है, जब वो रिलीज हो जाएगा तो हम उससे रिलेटेड ही बातें करेंगे। तो सब कुछ सही है, टाइम करेक्शन है, ठीक है। थोड़ा सा वॉल्यूशन ज़्यादा थी, उन वॉल्यूशन को थोड़ा सा कम किया जा रहा है, ठीक है। स्मॉल कैप मुझे लगता है कि इसके आसपास रुक जाना चाहिए, ठीक है। इतनी ज़्यादा गिरावट सेंस बनता नहीं है, और तब जब हम अलग ही एरा में चल रहे हैं तो इसके आसपास रुक जाना चाहिए। 300-500 पॉइंट फिर भी यहाँ पर मान के चलिए, और फिर उसके बाद जब बाउंस बैक होगा तो उसका फ़ायदा हमें मिलता हुआ नजर आएगा। तो स्टिल जो यहाँ पर निकलना था निकल सकते थे, बट अभी यहाँ पर निकलने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब क्योंकि ऊपर जाएगा तो उस भाव पे आपका ही, क्योंकि वही शेयर खरीदे जाएंगे, कोई अलग से तो शेयर लिस्ट नहीं कराए जाएंगे कि अलग से लिस्ट करा के अलग से भगाया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो वही शेयर भागने हैं, बस अच्छी कंपनी होगी वो ज़्यादा भागेगी, जो कम होगी वो धीरे धीरे भागेगी, इस तरीके से है। तो शायद अगर डाइवर्सिफाइड हो गए तो एक दो स्टॉक्स ना चले, बट अलग अलग सारे स्टॉक्स चलेंगे और पैसा बना के देंगे। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और चीज़ों को समझ के सोच के ध्यान से तसल्ली से रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर सबसे चीज़ अच्छी बात क्या है, सबसे अच्छी बात यह है कि चीज़ें गिरती रही है, ठीक है, बार बार गिरती रही है, बट उसके बाद ऊपर ही जाना है सबको, स्टॉक मार्केट को तो ऊपर जाना ही जाना है। तो स्मॉल कैप पैसा बनाएंगे, मिड कैप भी बनाएंगे, लार्ज कैप भी बनाएंगे, बस बीच बीच में गिरते रहेंगे और उस टाइम आपको क्या है, पेशेंस रखना। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। जितना हो सके सपोर्ट करने की कोशिश करिएगा। इन नंबरों को नोट करके कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। तो thank you so much, God bless.